दर्शिको कैसे आप से बहुत स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल रिती रिवास विचेता में दर्शिको आज पर आपको एक वह तब जबी भी मेरी यह मेरी नानी जी गाती थी जो भजन है अब वह नहीं है तो जबी भी वह शिव जी भोले नाथ पर जब जड़ जड़ाने जाती थी तब यह वहला भजन वह गुन गुनाती थी जो मैं बच्पन में अकसर सुनती थी तो वह मुझे बहुत अच्छा लगता है तो फिर मैं आज वह आपके साजा करने वाले क्योंकि महाश्य वरात्री का पर भी अभी निकट ही है आ रहा है तो वह म मारा यह वीडियो है इसके जो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो जब शिवजी भोले नात पर क्योंकि महाश्य वरात्री आ रही है तो उसमें जब उनको जल चढ़ाते है तो किस क्रम में चढ़ाना चाहिए वह मैंने पूरा वीडियो पहले भी अपलोड किया हूँ है उसक जो नीचे रेट बटन दिख रहे है सस्क्राइब का उसी दबाई ये घंटी के निशान के दबाई है कि आपके लोग कोई भी वीडियो मिस्ता करें तो अभी ज्यदा टाइम वेस्ट ना करते हूए मैं आपको खुजाट सुराते हूँ है यह हरी आद्वी में है शिव जी की चट में भिर्ड चंद ये तर लागे बड़ा भारी हो राम शिव जी की जट में भिर्ड चंद ये दर लागे बड़ा भारी हो राम तन एक कमला क्याई की इच्छा शिव जी ने सींजड चाली हो राम तूटी तपड़िया राम जी भी बरसे राता ने डर भी लागे हो राम तूटी तपड़िया राम जी भी बरसे राता ने डर भी लागे हो राम घर आए जाके देख ले कमला जगमग जगमग होरी हो राम पंडत के लड़की तपेरा सोई नाई की पासड मांजे हो राम आजोरे बलको जी मंलियो सारे या शिवजी की इच्छा हो राम आजोरे बढ़को जी मल्यों सारे या सिब जी की इच्छा हो राम सिब जी की जट में बिरड़े चंदेए दर लागे बरड़ा भारी हो राम सिब जी की जट में बिरड़े चंदेए दर लागे बरड़ा भारी हो राम तो दोस्तों ये हर्यारण विंग में जो भज़ा ने इसका मतलब में आपको बता देती हूं कि जो एक लेडी है वो डर रही है कि शिवजी भगवान की जटाओं में जो भीरड होते हैं चंदाइये होते हैं उनसे उसको डर लग रहा है जल चढ़ाने में वागभाट हो रही है यहां तक कि तेरे घर भें नौकर चाकर हैं जो पंडित की वटकी है थे घर में रसोई का खाना बना रही है और जो नाई की दड्की है वा रातन बांज़ है और कह रहे हैं कि जितने भी जो उसके घर के परिवार के लोग हैं उस सारे आजाओ और एक जगा बैठके खाना खाओ और शिब जी भोले नाथ ने तुम्हारे उपर अपनी कृपा कर दिये उस पर जल चाणाने से डरू मत तो यह इसका मतलब है अगर आपको यह बजन